नमस्कार दोस्तों, अगर आप एक 55 इंच का 4K OLED TV खरीदना चाहते हो तो इस वीडियो को देखते रहिए। इस वीडियो में हम लोग रिव्यू करेंगे तीन सबसे बढ़िया 55 inch 4K OLED TVs का जो कि आप ले सकते हो। तो इस वीडियो को करते हैं शुरू। तो शुरू करते हैं नंबर तीन पे जो सबसे बढ़िया 55 inch 4K OLED TV आप ले सकते हो, तो वो जान लेते हैं कौन सा वाला है। तो यहाँ पे जो आता है Xiaomi का 55 inches का 4K Ultra HD smart Android OLED Vision TV. ये कुछ देखने में ऐसा है और इसका जो प्राइस आपको मिल जाता है 95,000 रुपीज में। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक चीज बता देना चाहूंगा कि यहाँ पे जितनी भी OLED 4K 55 inch TVs का प्राइस मैं बताऊंगा, हो सकता है बाद में जब आप इस वीडियो को देख रहे हो तो इनका प्राइसेस थोड़ा सा चेंज हो जाए। तो इसके लिए मैंने हर एक oled tv जो मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में उसका Best Buy Link जो है नीचे इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे के रखा है, वहां पे जाके आप इन सारे OLED TVs को चेकआउट कर सकते हो, देख सकते हो और फिर इनको खरीद भी सकते हो। तो ये जो Xiaomi का OLED TV है 55 inches का, इसका हम लोग करते हैं रिव्यू। तो इसका जो रेजोल्यूशन है 4K resolution आपको मिलता है यहाँ पे और इसका जो रिफ्रेश रेट है वो है 60 हर्ट्ज का। इसमें जो डिस्प्ले यूज किया गया है वो एक ट्रू 10 बिट पैनल यूज किया गया है जिसमें HDR10 plus का सपोर्ट है, HLG का सपोर्ट है और डॉल्बी विजन IQ भी आपको मिल जाता है। तो इसका जो डिजाइन है काफी यूनिक है, बहुत ही थिन मेटल बेजललेस डिजाइन आपको मिल जाता है। इसका जो थिकनेस है सिर्फ 4.6 mm है और इसमें आपको स्क्रीन टू बॉडी रेशियो भी काफी अच्छा मिलता है, 97% का स्क्रीन टू बॉडी रेशियो मिल जाता है जो कि आपके होम डेकोर के साथ अच्छा ब्लेंड भी करता है। अगर मैं कनेक्टिविटी ऑप्शंस की बात करूं तो तीन HDMI port आपको इसमें मिलता है और दो USB port मिलता है और इसमें आपको साउंड आउटपुट 30 वाट्स का मिलता है और इसमें आपको 8 स्पीकर सेटअप मिल जाता है जिसमें चार एक्टिव ड्राइवर्स है और चार पैसिव ड्राइवर्स है स्पीकर्स का। इसमें जो प्रोसेसर यूज किया गया है quad core Cortex A73 processor use किया गया है और इसमें क्रोम कास्ट भी आपको बिल्ट इन मिलता है। वारंटी की बात करूं तो इस टीवी के ऊपर आपको तीन साल का कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी मिल जाता है। तो आगे बात करते हैं यहाँ पे दूसरे नंबर पे जो सबसे बढ़िया 55 inch oled TV आप ले सकते हो तो वो जान लेते हैं कौन सा वाला है। तो यहाँ पे जो आता है LG का 55 inch 4K ultra HD smart OLED TV. तो ये कुछ देखने में ऐसा है और इसका जो प्राइस है आपको मिल जाता है एक लाख पांच हजार रुपये यानी वन लाख फाइव थाउजेंड रुपीज में। तो इसके बारे में भी बात करते हैं और करते हैं reviews LG की 55 inch 4K OLED TV का। तो इसमें भी रेजोल्यूशन आपको 4K Ultra HD का मिलता है और इसमें आपको AI 4K upscaler technology मिल जाता है जिसके मदद से कोई भी HD या फुल HD video को ये जो है 4K content में जो है कन्वर्ट करने में सक्षम है। तो इसमें आपको 4K OLED display मिल जाता है with Dolby Vision IQ support और इसमें आई कंफर्ट डिस्प्ले मिलता है जो कि आपकी आंखों के लिए काफी अच्छा है। कनेक्टिविटी ऑप्शंस की बात करूं तो तीन HDMI port और दो USB port आपको मिल जाता है और इसके अलावा आपको बिल्ट इन वाईफाई और बिल्ट इन गूगल असिस्टेंट और अलेक्सा भी मिल जाता है। तो इसका जो साउंड आउटपुट है 20 वाट का है और इसमें आपको डॉल्बी एटमॉस साउंड मिल जाता है with built in stereo surround sound effect भी मिलता है। इसमें जो है प्रोसेसर जो यूज किया गया है अल्फा 7 जेन 5 AI processor जो जो कि एक 4K TV का प्रोसेसर है। वारंटी की बात करूँ तो इसमें आपको एक साल का LG India का कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी मिल जाता है और एक और एक साल का एडिशनल वारंटी भी मिलता है इस टीवी के पैनल के ऊपर। तो आगे बात करते हैं नंबर वन पे जो सबसे बढ़िया 55 inch oled tv आप ले सकते हो, तो वो जान लेते हैं कौन सा वाला है। तो यहाँ पे जो आता है Sony Bravia का 55 inch XR series 4K ultra HD smart OLED TV है और ये भी एक गूगल टीवी भी है क्योंकि इसमें गूगल प्ले का आपको सपोर्ट मिल जाता है। तो इसका जो प्राइस है आपको मिल जाता है एक लाख अस्सी हज़ार रुपये में, यानी वन लाख एटी थाउजेंड रुपीज़ में। तो इसके बारे में भी बात करते हैं और रिव्यू करते हैं इस सोनी की oled tv का जो कि 55 inch में आता है। तो ये एक 4K ultra HD TV और इसका जो रिफ्रेश रेट है आपको 120 हर्ट्ज का मिल जाता है। इसका जो डिस्प्ले है उसमें XR कॉग्निटिव प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, जिसमें कि XR OLED contrast booster भी आपको मिलता है और डॉल्बी विजन का सपोर्ट मिलता है। कनेक्टिविटी ऑप्शंस की बात करूँ तो चार HDMI port मिलता है और दो USB port आपको मिल जाता है। साउंड आउटपुट जो है इसका 50 वाट का साउंड आउटपुट मिलता है और इसमें आपको दो सब वूफर्स भी मिल जाता है। इसके साथ साथ इसमें आपको 5.1 channel 3D surround upscaling technology मिलता है with Dolby Atmos sound effect और एम्बिएंट ऑप्टिमाइजेशन, जो कि आपकी साउंड एक्सपीरियंस को और भी ज़्यादा अच्छा बना देता है। इसमें आपको ब्रेविया का कैम सपोर्ट मिल जाता है, जिसके मदद से आप जो है वीडियो चैटिंग कर सकते हो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ एक बड़े स्क्रीन में आपके 55 inch TV में। इस ब्रेविया कैम सपोर्ट जो है ये भी डिटरमाइन करता है कि आप टीवी से कितना दूर बैठे हो और उसके अकॉर्डिंग जो है टीवी का साउंड और पिक्चर सेटिंग एडजस्ट करता है। तो इसमें जो है ऑटो गेम मोड का फीचर भी दिया जाता है, तो टीवी जो है गेम मोड में भी स्विच कर सकता है, जिसमें कि इनपुट लैग जो है काफ़ी मिनिमाइज हो जाता है और ऐसे में अगर आपको गेम खेलना है तो आपको बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है जब आप कोई भी एक्शन डालते हो तो वहाँ पे। वारंटी की बात करूँ तो दो साल का इस टीवी के ऊपर आपको वारंटी मिल जाता है सोनी की तरफ से, और जिसमें कि एक साल का कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी और एक साल का एडिशनल वारंटी मिलता है पैनल के ऊपर। तो ये था सबसे बढ़िया तीन 55 inch OLED TVs जो कि आप ले सकते हो। इन सारे टीवीज का जो है Best Buy Link है मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे के रखा है, वहां पे जाके आप अपना मन पसंदीदा oled tv को चेकआउट कर सकते हो, देख सकते हो और फिर खरीद भी सकते हो। अगर आपको कोई भी डाउट है इस वीडियो से रिलेटेड या फिर इन oled tv से रिलेटेड तो नीचे कमेंट जरूर करना। तो हम लोग इस वीडियो को यहीं पर करते हैं खत्म।